ABPS NEWS.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPS न्यूज़। मैं शिल्पी त्रिपाठी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में। आज हमारे साथ मौजूद हैं विधानसभा महोली जनपद सीतापुर से भाजपा विधायक शशांक त्रिवेदी जी। आइए उनसे बात करते हैं गांव के विकास को लेकर। विधायक जी, जैसे गांव से लोग पलायन कर रहे हैं तो इसके लिए क्या सरकार कुछ योजना चला रही है कि लोग गांव में रहें, वहीं पे रहें, वहीं के वहीं संतुष्ट रहें, और कोई वर्क ऐसी योजना कोई चल रही है?
ऐसी कई योजनाएं शुरुआत होने जा रही हैं, जिसमें सर्वप्रथम अभी जैसे हमारी महोली विधानसभा में है तो चीनी मिल के लिए हम लोग लगे हुए थे बहुत, जब से मैं विधायक बना साल भर पूरा होने वाला है, तब से प्रयासरत थे कि चीनी मिल वहाँ पे शुरू हो। और आपके माध्यम से प्रथम बार मैं टीवी पे बता रहा हूँ कि हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने डीपीआर बनवाने का आदेश दे दिया और अगले से सत्र, अगले जो पेराई सत्र है उससे पहले ही हमारी चीनी मिल का कार्य वहाँ पे शुरू हो जाएगा। और चीनी मिल जब लग जाएगी, भले उसमें समय लगता है बनने में, तैयार होके चलने में, लेकिन जब लग जाएगी चीनी मिल चलने लगेगी, तो जब चलने लगेगी चीनी मिल तो हमारा युवा जितना है वो कहीं बाहर जाने के लिए मजबूर नहीं होगा, उसको महोली में, अपने महोली नगर में रोजगार मिलेगा और गांव का हमारा जो युवा है वो कहीं बाहर नहीं जा सकता। दूसरा एक कार्य और अभी मैंने माननीय हमारे मंत्री जी हैं, दुग्ध विकास मंत्री, उनसे चर्चा करी तो उन्होंने मंडी और दूध के कई ऐसे कार्य बताए हैं जिनकी शुरुआत मैं बहुत शीघ्र करने जा रहा हूं। जैसे जिसमें एक जगह जगह पर मिनी कामधेनु योजना, कामधेनु योजना बड़ी है, हर किसान नहीं कर सकता, हर युवा नहीं कर सकता, लेकिन मिनी कामधेनु योजना या इसी तरीके से एक सघन योजना चलती है, वो योजना, इस तरीके की योजनाओं से छोटे-छोटे जो गांव हैं उनमें भी पलायन आप रोक सकते हैं।
जी विधायक जी, बहुत अच्छी बात बताई आपने। जैसे कि एक योजना और चली चल रही थी मनरेगा मनरेगा योजना, उसमें जो जो मजदूर हैं उनको एक सौ पचहत्तर रुपये मिलते हैं। वही मजदूर जब प्राइवेट काम करने के लिए जाता है तो उसे तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये दिए जाते हैं। तो ऐसे में जो मजदूर है, जो किसान है, वो अपने परिवार का जो खुशहाल रखने की जिम्मेदारी है उसकी, वो कैसे करेगा?
देखिए, जो मनरेगा की स्कीम थी, मनरेगा की स्कीम में लगातार काम नहीं है, तीन सौ दिन काम नहीं होता है, एक तो 20 से 25 दिन काम है, दूसरा उसको अपने गांव में ही काम मिल रहा है और बाहर डेढ़ सौ, एक सौ पचहत्तर छोड़ के बाहर जो दो सौ और ढाई सौ रुपये में काम करने जाता है तो वो उसको अपने दूसरी जगह कहीं पे जाना पड़ता है। जहाँ पे जाएगा वहाँ पे रहने का खर्चा, वहाँ पे खाने का खर्चा और भी तरीके के वहाँ खर्चे होते हैं। और अपने घर में जो एक सामूहिक घर परिवार में जो भोजन बन रहा है वही खा रहा है, अपना आवास पुश्तैनी आवास है उसी में रह रहा है, तो वो उसके घर के एक सौ पचहत्तर रुपये।
रुपये बाहर के उसके पाँच सौ रुपये से भी अच्छे लगते हैं।
अच्छे हैं आपके हिसाब से कि 175 में जो किसान है वो संतुष्ट है?
संतुष्ट तो नहीं कहेंगे, लेकिन फिर भी बाहर के 200 से घर के 175 तो बहुत अच्छे हैं, ये मैं कहना चाहता हूँ।
तो आपके हिसाब से किसानों की जो ये जो कम आय है एक सौ पचहत्तर रुपये ये बढ़नी नहीं चाहिए?
नहीं, बिल्कुल बढ़नी चाहिए। हम इस, हमारी पार्टी और हमारे मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री जी पूरे मत में हैं और हमारा लक्ष्य है 2022 तक उत्तर प्रदेश के हर किसान की आय दुगनी हो जाएगी। ये संकल्प पत्र में है, ये हम लोगों का संकल्प है, ये हम लोगों का लक्ष्य है और ये हम लोग करके मानेंगे।
विधायक जी, जो बात आपने कही वो बिल्कुल सही है। और अगर शिक्षा की बात करें तो आज भी जैसे जो स्कूल हैं गांव में, वहाँ के बच्चे जो हैं वो ज़मीन में बैठकर ही पढ़ाई करते हैं, वहाँ फर्नीचर वगैरह नहीं होते स्कूल में, बिज और बल्ब और पंखा तो है लेकिन लाइट वगैरह नहीं है। ऐसे इस पर क्या कहेंगे आप?
बहुत से ऐसे गांव हैं, मैंने स्वयं देख रहा हूं, मैं जब जाता हूं विद्यालयों में, क्योंकि मैं खुद भी पढ़ा लिखा हूं, एजुकेशन पे, शिक्षा पे मेरा जोर ज़्यादा है, तो जब मैं जाता हूं गांव में तो कोई भी गांव में स्कूल और तालाब पे अगर किसी ने कब्जा कर रखा है तो वो देखता हूं और स्कूल ज़रूर देखता हूं। तो जब मैं स्कूल में गया तो मैंने कई विद्यालयों के ऐसी हालात देखी कि जो बद से बदतर हो चुके हैं, छतें टपक रही हैं या बनी हैं तो पिछले कुछ सालों में तो वो आज दो दो तीन तीन साल बाद ही गिरने की स्थिति में है, जिनमें बैठ नहीं सकते। बेंचें जो मैंने जब पूछा कई कुछ विद्यालयों में ज़मीन में क्यों बैठे हैं बच्चे, तो उन्होंने ये बताया, कहने लगे कि बेंचें तो आई थी लेकिन वो टूट गई, इतनी घटिया क्वालिटी की थी कि वो टूट गई और साल भर भी नहीं चल पाई। तो अब मैं प्रयास कर रहा हूँ अपनी विधानसभा में, मेरा लक्ष्य है कि अगले चार साल में हर गांव में टाट पट्टी से उठा के बच्चों को मैं बेंच पे बैठा दूं, क्योंकि मेरा अगर मेरी क्षेत्र का जनता, मेरे क्षेत्र के विद्यार्थी जमीन में बैठ के पढ़ रहे हैं तो ये मेरे लिए बड़े दुख की और अफसोस की बात है।
जी विधायक जी, ये बात एक और मैं कहना चाहूँगी कि जहाँ से हमारे माननीय मुख्यमंत्री योगी जी हैं गोरखपुर से, वहाँ के जो स्कूल की हालत है वो बहुत ही बेकार है और वहाँ की जो स्थितियाँ हैं बहुत ही बेकार हैं इस टाइम पे, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि
पिछले पंद्रह साल में जो शासन कुशासन था उसको दूर करने में, निपटाने में, जैसा अभी हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा कि लाखों लाखों किलोमीटर की सड़कें गड्ढे वाली सड़कें थी, तो वैसा ही हाल हर विकास के कार्य में हो रहा था। कहीं कोई कार्य नहीं हो रहा था, केवल पैसे की बंदरबाट चल रही थी और वही रोकने के लिए साल भर हम लोगों को लगा है। पैसा सरकार अपने संसाधनों से जुटा पाई है और अब विकास के कार्य पटरी पर आएंगे। अगला जो वर्ष आप बैठेंगे, हम लोग एक साल बाद जब इस विषय पर चर्चा करेंगे तो आप देखिएगा हमारा प्रदेश तरक्की की ओर आगे बढ़ चलेगा।
बात अगर वहाँ के स्कूल तो की बात तो अलग है, जो वहाँ की यूनिवर्सिटी है उसकी बात करें तो वहाँ के छात्रों का जो स्टूडेंट है वो क्या है, ये कहना है कि लाइब्रेरी में, वहाँ के लाइब्रेरी में बुक्स नहीं है, बुक्स हैं भी तो वो पुरानी, बहुत पुरानी, बहुत ही पुरानी है। ऐसे में जो स्टूडेंट का फ्यूचर है वो कहाँ जाएगा? इसके बारे में सरकार क्या सोच रही है, क्या क्या कर रही है?
हमारे शिक्षा मंत्री, चाहे वो उच्च शिक्षा मंत्री हों, चाहे बेसिक शिक्षा मंत्री माननीय अनुपमा जी और उच्च शिक्षा मंत्री श्री दिनेश शर्मा जी, दोनों का ये विचार है। दोनों से मैं, चूंकि मैंने पहले बताया आपको, शिक्षा से मैं जुड़ा हूं तो शिक्षा पे मेरा फोकस ज़्यादा रहता है, विचार उस पर विचारधारा वो शिक्षा की है। तो जब मैं उनसे चर्चा करता हूं, उन दोनों का भी एक ही लक्ष्य है कि हमारा जो प्रदेश पिछले पंद्रह सालों में नकल के पढ़ाई कर करके और पुरानी किताबें विद्यालयों में, कोई ना लाइब्रेरी में किसी तरीके की सामग्री, ना ही स्कूल में अच्छे टीचर्स, तो जब ये सब चीज़ें हो गई थी तो कहाँ से स्तर ऊंचा उठता। अब वो प्रयास कर रहे हैं, किसी को हटाने नहीं जा रहे हैं, लेकिन गुणवत्ता पे पूरी तरीके से जोर है और अगले आपको कुछ ही महीनों में आपको दिख जाएगा कि सरकार ने जो शिक्षा की नीति ले, नई लेके आई है उसमें जो परिवर्तन दिखेगा उससे आपको समाज में परिवर्तन दिखेगा और गुणवत्ता दिखेगी आपको।
देखिए विधायक जी, वहाँ के जो स्टूडेंट हैं उन्होंने ये भी बताया है कि पिछले समय में जो एलएलबी का डिपार्टमेंट था उसमें जिसमें 24 टीचर थे उसमें आज सिर्फ तीन टीचर रह गए, इसका कारण क्या है?
वही मैं बता रहा हूं कि पिछली बार अपने नाते रिश्तेदारों को भर्ती करके और उन्होंने इस तरीके से कार्य कराए कि कोई आ, मानक नहीं रह गए, कुछ भी नहीं रह गया। तो उस मानक विहीन जब शिक्षा रहेगी, जब स्तर विहीन शिक्षा रहेगी तो फिर यही सब होगा। और इसी का नतीजा है कि आज जब सख्ती हो रही है तो ये सब ऐसे जो टीचर्स हैं या तो इस्तीफा दे के जा रहे हैं या फिर वो आना बंद कर दे रहे हैं या फिर निकाले जा रहे हैं। जो गुणी शिक्षक हैं, गुणीजन हैं, वो रहेंगे, वो भविष्य में आगे कार्य करेंगे और हमारे छात्र छात्राओं की शिक्षा के उनके ऊपर दारोमदार है पूरी तरीके से।
विधायक जी, अगर रोजगार की बात करें तो सरकार बनने के टाइम पे हमारे माननीय मुख्यमंत्री, सॉरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी जी ने ये कहा था, ये बात कही थी कि हर युवा को रोजगार दिया जाएगा, लेकिन रोजगार आज भी कहीं नहीं है, कोई वास्तविकता देखने को नहीं मिल रही। इस पर आप क्या कहेंगे?
अगले साल हमारे मुख्यमंत्री जी ने किया है, लक्ष्य रखा है चार लाख चार लाख युवाओं को रोजगार। एक साल में चार लाख युवाओं को रोजगार का लक्ष्य है और ये पूर्ण होने जा रहा है क्योंकि हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने जो निर्णय किया था पिछले साल शुरुआत में, वो सारे के सारे साल भर में पूर्ण हुए हैं और अगले साल के लिए उन्होंने चार लाख युवाओं के लिए रोजगार रखा है, जो एक इतिहास होगा और हमारे युवाओं के स्वर्णिम भविष्य का रास्ता तैयार कर रहा है। चार लाख युवाओं का रोजगार माने रखता है।
देखिए, जैसे चार लाख की आपने बात की, तो जो बाकी के बच्चे हैं जो पढ़े पढ़ लिख रहे हैं उनका क्या होगा?
चार लाख तो अब एक साल में होंगे, उसके बाद अगले साल जो पढ़ रहे हैं उनके भविष्य के लिए अगले साल अगले वर्ष कुछ ना कुछ मांग करेंगे। और हम चूंकि अभी युवा हैं तो हम तो चाहते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री जी युवाओं को नौकरी दें और युवाओं को रोजगार मिले, युवा कहीं भटके ना और हमारे महोली विधानसभा से तो पलायन ना ही करे।
अच्छा विधायक जी, ये बताइए जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये बात कही थी चुनाव के टाइम पे, जब सरकार बनने के टाइम पे, कि अच्छे दिन आएंगे, तो आज भी लेकिन अच्छे दिन तो कहीं दिख नहीं रहे हैं, क्या इस पर क्या कहेंगे आप?
मैं जब अपने गांव, अपने क्षेत्र, अपनी विधानसभा में घूमता हूं तो मुझे लगता है कि ये जो मोदी जी ने, हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा था अच्छे दिन आएंगे, तो उनका मत, उनका मंतव्य ये था कि अच्छे दिन मतलब हमारा युवा, हमारी बहनें, हमारी माताएं गुंडागर्दी मुक्त समाज में बाहर निकलेंगी। समय से घर पहुंचे, ये चिंता नहीं है कि गाड़ी हमारी छूट गई तो मेरा क्या होगा, या हमारा युवा जब बाहर निकले तो वो छेड़खानी की बजाय अच्छे कार्यों की ओर जाए। हमारा किसान जब घर में लौटे तो उसको हाथ में झोला उसका भरा हुआ हो, ना कि सर उसका दुखता हुआ, सर झुका हुआ घर ना पहुंचे। वो मैं देख रहा हूं पिछले चार साल में हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया और एक साल में हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने उसको जो गति दी है, क्योंकि पिछले तीन साल में प्रदेश की सरकार जो थी उन्होंने हमारे प्रधानमंत्री जी से कुछ प्रधानमंत्री जी देना चाहते थे, केंद्र सरकार देना चाहती थी और मुख्यमंत्री यहाँ की प्रदेश निकम्मी सरकार तो अब मैं क्या कहूँ, जनता ने खुद ही बाहर कर दिया। तो ऐसी सरकार वो कार्य कराना नहीं चाह रही थी। केवल एक सड़क हाईवे जो एक्सप्रेसवे बना तो उसी को ढिंढोरा पीटना, मेट्रो बना देना, उसी पे ढिंढोरा पीटना। जनता, आम जन के लिए, जनमानस के लिए कोई ऐसा कार्य नहीं था कि वो जब किसान जाए तो खुशी खुशी लौटे। जो हमारी बहनें, माँ बहनें निकलने से डरती थी, रात की पाली में कोई पढ़ने नहीं जाता था, आज हमारी बहनें क्षेत्र में पढ़ने जाती हैं। हमारी माताएं खुश हैं कि हमारी बिटिया अगर पढ़ने गई है तो समय से अगर देर से लौटी तो वो चिंतित नहीं होती हैं, वो ये बस इतना चिंता करती हैं कि हाँ कहाँ गई, लौट आएगी। पहले तो ये होता था कि पता नहीं उसकी इज्जत आबरू आबरू सलामत रहेगी कि नहीं रहेगी।
विधायक जी, क्या आज भी ऐसा है कि ऐसा घर वाले नहीं सोचते हैं कि वो सलामत रहेगी कि नहीं? क्या आज ऐसा है, ये कंफर्म कह सकते हैं आप?
आज हमारा समाज पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट तो नहीं हुआ है, क्योंकि कई जगह ऐसा हो रहा है, मैं भी देख रहा हूं कि कई जगह ऐसा हो रहा है कि कुछ शरारती तत्व कोशिश करते हैं। जैसे अभी कल आपने लख, अभी कुछ दिन पहले अभी आपने लखनऊ की घटना देखी होगी, तो उस लखनऊ की घटना में जो एक विद्यालय से छात्र को किडनैप किया गया, पहले तो ये अपहरण एक उद्योग धंधा था, ट्रांसफर पोस्टिंग उद्योग धंधा था। अगर पहले की सरकार जो रही उनमें अगर इस तरीके से अपहरण हुआ था एक ग्यारहवीं के बच्चे का, और पाँच छः घंटे के अंदर वो बच्चा बरामद होके सकुशल पहुंच जाए, ये उत्तर प्रदेश के इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाएगा कि कोई ऐसी भी सरकार थी कि जिसके समय में छः घंटे में बच्चा बरामद होके सकुशल घर पहुंच गया। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है और ये उपलब्धि इस माने में नहीं है कि ये बहुत बड़ा काम हो गया, ये उपलब्धि इस माने में है कि ऐसे प्रदेश में जहाँ पे बड़े-बड़े उद्योगपति आने से कतराते थे, जहाँ बड़े-बड़े घराने कार्य करने से, काम करने से मना कर रहे थे, जहाँ पे बड़े-बड़े प्रतिष्ठान जो खुल चुके थे और ऐसी गवर्नमेंट में बंद होके चले गए थे, उन सब प्रतिष्ठानों के जो उद्योगपति हैं उनको और हमारे क्षेत्र के जो हमारे विधानसभा के, हमारे प्रदेश के जो लोग हैं, उनको अब लगने लगा है कि मोदी सर, योगी सरकार में अनुशासन और कानून व्यवस्था सुचारू रूप से अब ढर्रे पे आने लगी है।
विधायक जी, ये तो आपने बिल्कुल सही कही, अपहरण वाली बात तो बिल्कुल सही कही है, लेकिन जो आपने लड़कियों की सुरक्षा वाली बात कही ये मुझे समझ में नहीं आई।
अब आप खुद बिटिया हैं तो आपको लगे अगर आज की, आज के समय में
अगर जो आप ये जो सुरक्षा वाली बात कह रहे हैं, अगर हम इस बात को कैसे माने कि ये बात सही है कि अभी भी लड़कियां खुलेआम कहीं भी आ जा सकती हैं, उनके घर वालों को टेंशन नहीं होती है, जैसे कि आपने खुद अभी बताया कि उनके घर वालों को आज के समय में टेंशन नहीं है।
अभी मैं जब गांव में जाता हूं तो गांव, शहर और गांव में बहुत परिवर्तन है, आप स्वयं जानती हैं। गांव में जब मैं जाता हूं तो लोग कहते हैं मुझसे कि भैया आज इम्तिहान चल रहे हैं, बिटिया जैसे चार बजे पाँच बजे शाम को हम पहुंचे तो अगर नहीं पहुंची बिटिया है तो वो लोग कहते हैं कि बिटिया अभी नहीं पहुंची। तो हमने पूछा एक आध जगह, हमने कहा कि किसी को भिजवाएं, पता कराएं, तो उनका कहना था नहीं नहीं आ जाएगी, कोई चिंता की बात नहीं है, कानून जो है वो अब पुलिस अपना काम कर रही है, थाने बिके नहीं हैं, वहाँ पे कुछ गुंडे माफिया लोग थाना नहीं चला रहे हैं, अब पुलिस थाना चला रही है और पुलिस जब ईमानदारी से थाना चलाएगी तो कहीं पे भी गड़बड़ नहीं होगी, क्योंकि पुलिस की जानकारी में सारी चीज़ें आ जाती हैं और महिला अगर हमारी सुरक्षित नहीं है ये पुलिस की जानकारी में होता है, कौन कर रहा है ये भी उसको पता होता है। और पिछली सरकारों के इतने दबाव रहे, इस वजह से वो खुलासे जब नहीं हो रहे थे तो उनके मन बढ़ रहे थे। और हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने हमारे गृह विभाग के अधिकारियों को बैठाला और उनसे कहा कि मुझे किसी भी कीमत पे, किसी भी कीमत पे हमारी बालिकाएं, हमारी माता, हमारी बहनें, इनकी सुरक्षा चाहिए और वो उन्होंने साल भर में देना शुरू कर दिया है।
अच्छा, मतलब शुरू हो गया है कि सुरक्षा देना शुरू कर दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी। तो ये तो थे विधानसभा महोली जनपद सीतापुर से भाजपा विधायक शशांक त्रिवेदी जी, जिन्होंने हमारे सवालों के जब जवाब बड़ी सूझबूझ के साथ दिए हैं। ABPS NEWS में आ-, आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए शिल्पी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।